तो दोस्तों स्टेप बाय स्टेप Mahindra जो है वो अपनी suv लाइनअप को अपडेटेड कर रहा है अपने नए twin peaks logo के साथ में। तो इसका जो डेब्यू है वो हुआ था xuv700 के साथ। इसके बाद इसको देखा गया Scorpio N में, फिर उसके कुछ समय बाद ही Scorpio classic लॉन्च हुई, उसमें भी ये नया लोगो के साथ इसमें अपडेट दे दिया गया छोटे मोटे। इसके बाद मैंने पिछली वीडियो में ही आपसे बात की थी कि xuv300 का एक फेस लिफ्टेड वर्जन आने वाला है, जिसमें कि आपको नया इंजन ऑप्शन मिलेगा, साथ ही वो भी नए twin peaks वाले लोगों के साथ में आएगी। अब इनकी एक गाड़ी और है वो जो कि कंफर्म हो चुकी है, जो कि ट्विन पीक वाले लोगों के साथ में आएगी, वो है Mahindra की Bolero, जिसको हाल ही में टेस्टिंग के दौरान स्पॉट किया गया है नए लोगों के साथ में। तो मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, पहले ये चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि आपको ज़्यादा उम्मीद लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कुछ ऐसा कुछ इसमें चेंज नहीं होने वाला है। बस twin peaks वाला जो लोगो है वही इसमें चेंज किया गया है। वो ऐसा क्यों है वो मैं बताता हूँ। अभी हाल ही में कुछ महीनों पहले ही Mahindra ने अपनी नई Bolero में कुछ सेफ्टी features डाले थे, कुछ एडिशनल सेफ्टी features दिए थे, जैसे कि इसमें अब 2 एयरबैग ऐसा स्टैंडर्ड मिलने लग गया due to revise safety norms. इसके साथ ही और दूसरे सेफ्टी features भी मिल गए, जैसे कि ABS, reverse parking sensors, seat belt reminder और को ड्राइवर ऑक्यूपेंट डिटेक्शन सिस्टम, वो भी एज ए स्टैंडर्ड आपको मिलने लग गया। तो अभी जो है जो Bolero है वो तीन ट्रिम्स में आपको मिलती है, बी फोर, बी सिक्स और बी सिक्स ओ। तो नाम का ही फेसलिफ्ट है, बाकी गाड़ी पूरी की पूरी वही रहने वाली है, इंटीरियर से लेके एक्सटीरियर तक कुछ चेंज नहीं होगा। बस जो नया लोगो है ना वही इन्होंने चेंज कर दिया, वही रिप्लेस कर दिया है अभी वाले से। अगर features की बात करें तो वही सेम features आपको मिलेंगे, keyless entry, semi digital instrument cluster, Bluetooth enabled music system with aux and USB, remote fuel lid opener, manual AC और पावर स्टीयरिंग। अगर हम लोग पावर ट्रेन की बात करें तो ये आती है 1.5 लीटर एम हॉक डीजल इंजन के साथ, जो कि प्रोड्यूस करता है 75 bhp की मैक्स पावर 3600 RPM पे और 210 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क 1600 RPM पे। ये गाड़ी आती है 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स के साथ एज एन स्टैंडर्ड। Bolero की प्राइस प्राइसेस की बात करें तो जो तीन ट्रिम्स आते हैं इसमें बी फोर, बी सिक्स और बी सिक्स ओ, इसकी प्राइस रेंज स्टार्ट होती है 9.31 लाख से लेकर के 10.24 लाख तक एक्स शोरूम। हालांकि ऐसा कुछ इसमें चेंज करा नहीं है कि हम इसे फेसलिफ्ट कह सकें, लेकिन फिर भी अब क्योंकि suv वाला स्टेटस है तो उसको मेंटेन करने के लिए इन्होंने ये वाला लोगो डाल दिया इसमें। कमिंग वीक्स में आपको ये गाड़ी शोरूम में मिल जाएगी। तो आज की इन्फॉर्मेशन यहीं तक थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.